आपको लगता है इस बार लड़ाई बैकवर्ड वोट्स की है, नॉन जाटव बैकवर्ड वोट्स की लड़ाई सबसे ज़्यादा है, सब लोग सब लोग उस वोट बैंक की तरफ?
देखिए, उत्तर प्रदेश में तीन वर्ग हैं।
जी।
एक गरीब कल्याण की हमारी योजनाओं ने सबसे गरीब व्यक्ति को भाजपा के साथ जोड़ा है। जो मध्यम वर्गीय लोग थे वो कानून और व्यवस्था और सुख चैन की जिंदगी के कारण भाजपा के साथ जुड़े हैं। और जिनको एक अच्छा खासा, जिन्होंने जीवन में सफलता प्राप्त की है, आर्थिक स्थिति भी अच्छी है, ये सारा वर्ग उत्तर प्रदेश के विकास और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट जो हो रहा है इसके कारण हमारे साथ। मैं किसानों की पहले एक बात बात कर लूं, लगभग छियासी लाख किसानों का हमने ऋण माफी किया था और पैंतीस हजार करोड़ का ऋण माफ किया था। लगभग आप 435 लाख मैट्रिक टन खाद्यान्न हमने खरीदा है, किसानों से खरीदा है, और अस्सी हजार करोड़ का भुगतान डायरेक्ट उसके बैंक अकाउंट में किया है। दो करोड़ चौरासी लाख किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि सीधी इनके बैंक अकाउंट में जाती है, हर साल छह हजार रुपया, और बत्तीस हजार पांच सौ करोड़ रुपया आज तक मोदी जी ट्रांसफर कर चुके हैं। प्रधानमंत्री किसान फसल बीमा योजना के तहत पच्चीस लाख साठ हजार किसानों को लगभग बाईस सौ करोड़ रुपया का भुगतान हो गया है और लगभग लगभग चार लाख बहत्तर हजार करोड़ रुपया फसली ऋण जो शॉर्ट टर्म होता है, हर फसल के लिए होता है, उसको हमने पहुंचाया है।
जी,
लगभग दो करोड़ किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड पहुंचाया है। और आज इसका परिवर्तन क्या हुआ देखिए, यूपी गन्ना, चीनी, गेहूं, आलू, हरी मटर, आम, आंवला और दूध, ये सब में देश में नंबर वन बना है, जो पांच साल पहले किसी भी चीज में नहीं था। अब अखिलेश जी कह रहे हैं कि मुद्दों से भटक रहे, भैया हम तो नहीं भटक रहे, आप इसका जवाब दो। आपके समय में गन्ने का प्रदेश होने के बावजूद भी क्यों नंबर वन नहीं थे? दूध का उत्पादन इतना ठेठ पानी होने के बावजूद भी क्यों नंबर वन नहीं थे? गेहूं में क्यों नंबर वन नहीं थे? आप बताओ, क्योंकि आपने परफॉर्म नहीं किया। और हमने ढेर सारा गेहूं, दलहन, चावल, सब चीज में उत्पादन को बढ़ाया है और बहुत बड़ा भुगतान भी किसानों को किया।
फार्मर एजिटेशन की वजह से उनके उनके अंदर कोई रोष नहीं है?
देखिए, एक परसेप्शन बनाने का जरूर प्रयास किया गया, मगर सफल नहीं हुए किसान हमारे साथ।